बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। asslam o alaikum dosto, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets. अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायकों में। तो मेरे आपसे आज हम सिर्फ एक पाव चिकन से ढेर सारे चिकन समोसे बनाएंगे और इसकी फीलिंग बहुत ही स्पेशल होने वाली है। मतलब कि कुछ ऐसी चीज़ें बताएंगे आज आपको कि वो बहुत ही क्रीमी और शानदार सी फीलिंग होगी। साथ ही साथ ये चिकन की, ये जो समोसे की पॉकेट है ये कैसे बनाते हैं, स्पेशल फ्लेवर्स इसमें कैसे आएंगे, सारी बातें इंशाल्लाह आपको डिटेल से बताऊँगा। और इन समोसों को आप चाहें तो सेव भी कर सकते हैं, मतलब कि फ्रीज़ भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे चिकन को बॉयल करने के लिए एक अहम बात होती है जो नॉर्मली लोग गलती करते हैं, वो मैं आपको बताऊंगा। ये है हमारे पास चिकन, ये तकरीबन 200 ग्राम है, मतलब कि एक पाव से भी कम। इसको हमने काट देना है छोटे छोटे पीसेस में, छोटी छोटी बोटियाँ कर लेंगे ताकि हमारा टाइम ज़्यादा ज़ाया ना हो और बहुत जल्दी ये बॉयल हो जाए। अब इसके अंदर दो चीज़ें बहुत अहम हैं जो आपने ऐड करनी है, ठीक है। तो यहाँ पे दो छोटी इलायची हैं, ये ज़रूर जाएंगी, चिकन की स्मेल को दूर करेंगी, शानदार खुशबू आएगी। और एक बड़ी इलायची, ठीक है। नमक ऐड करने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे। और इसमें हमने पानी ऐड कर देना है तकरीबन एक से डेढ़ कप। और उसके बाद ढक्कन रख के आपने इसको बॉयल करने के लिए रख देना है। अगर आप कढ़ाई के अंदर इस तरह से करते हैं तो आपको लगेंगे कोई बीस मिनट, और अगर आप प्रेशर कुकर में करते हैं तो आपने आठ से दस मिनट की सीटी पे इसको रखना है, ठीक हो गया। तो यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह देखिए हमने इसको यहीं पे गला लिया है और इस तरह से आपने चेक करना है कि अच्छे से सॉफ्ट हो गया है, ठीक है। उसके बाद आपने इसको गरम गरम ही निकाल लेना है और उसी वक्त आपने इसको जो है इस तरह से श्रेड कर लेना है। ये देखें जी, गरम गरम होगा तो ये जल्दी हो जाएगी, ठीक है। अब इसकी फ्लेवरिंग करेंगे जो सबसे अहम स्टेप है, ठीक हो गया। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खूबसूरत से एक बॉल लेंगे, उसमें इस श्रेडेड चिकन को ऐड कर देंगे। ये लें जी, अभी याद रखिएगा इसके अंदर कोई भी मसाला नहीं है, तो हमने सभी मसालों को इसके अंदर ऐड करना है, ठीक हो गया। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हरे मसाले, तो यहाँ पे हमने दो प्याज लिए हैं, उसको बिल्कुल बारीक चॉप कर लिया मैंने। ये इसमें जाएंगे, फ्लेवरिंग के लिए बहुत अहम होते हैं। और सबसे अहम चीज़ इसमें होती है बंद गोभी। अच्छा, मैंने मेहनत कोई नहीं की इसकी कटिंग में, ये सारी चीज़ें मैंने ग्रेटर से ग्रेट कर ली हैं, ठीक है। जिससे हम चिप्स काटते हैं ना, उससे मैंने इस बंद गोभी को ग्रेट किया हुआ है। और ये है हमारे पास कद्दूकश की हुई शिमला मिर्च। ये दोनों मसाले सबसे अहम है जिनसे जो samosa होता है चिकन का, उसका फ्लेवर निकलता है, ठीक है। तो ये दो चीज़ें आपने ज़रूर ऐड करनी है। ये थी तकरीबन चार टेबल स्पून के करीब और वो एक प्याली। चार से पाँच हरी मिर्चें बारीक तेज़ वाली इसमें ऐड करेंगे, बहुत अहम होती हैं। हरा धनिया चार से पाँच टेबल स्पून के करीब ऐड करेंगे। और यहाँ पे जो हरे मसाले वो कंप्लीट हो गए। अब इसके अंदर जो ड्राई मसाले हैं उसमें एक बहुत अहम चीज़ है। सबसे पहले इसमें है लहसुन पाउडर हाफ टी स्पून। क्योंकि हमने इसको तवे के ऊपर मसालों को सौते नहीं किया, इसलिए इसमें पाउडर जाएगा लहसुन का। अगर हम मसालों को सौते करते तो हमने अदरक लहसुन का फ्रेश पेस्ट ले लेना था। तो यहाँ पे नमक ऐड कर देंगे, वन टीस्पून काफ़ी होगा। लाल मिर्च का पाउडर भी वन टीस्पून ही जाएगा, लेकिन साथ ही साथ इसमें हम चिली फ्लेक्स भी ऐड करेंगे हाफ टी स्पून। इससे बहुत ही करारा सा फ्लेवर और खुशबू ज़्यादा आती है, ठीक हो गया। हल्दी हाफ टी स्पून जाएगी। अब फ्राइड स्नैक्स हैं तो ऑफकोर्स इसमें ज़ीरा भी जाएगा हाफ टी स्पून, और साथ ही इसमें वन टीस्पून खुश धनिया पाउडर और ये है हमारे पास काली मिर्च, फ्राइड स्नैक्स जो होते हैं उसमें ये ज़रूर यूज़ किया करें। और ये है हमारे पास ऑरिगेनो जो हम पिज़्ज़ा में यूज़ करते हैं, हाफ टी स्पून ऑप्शनल है, अवेलेबल हो तो ठीक है, अदरवाइज डजेंट मैटर। अभी इसमें एक दो चीज़ें जानी है, लेकिन उससे पहले मैं इसको अच्छे से मिक्स करना चाहूँगा, ठीक है, ताकि मसाला सारे जो वेजिटेबल्स हैं, चिकन है, उनके ऊपर अच्छे से लग जाए। अब इसको क्रीमी करने के लिए और थोड़ी सी बाइंडिंग भी हो जाएगी, मायोनीज़ है, एक से दो टेबल स्पून इसमें ऐड कर देंगे, इससे बहुत ही क्रीमी सा आपको टच मिल जाएगा, इसलिए घर पे अवेलेबल होती है। और एक और चीज़ ऐड करेंगे खुशबू के लिए, फ्लेवर के लिए और थोड़े से स्वीट टच के लिए, यह हमारे पास केचप चिली गार्लिक वाला, ये ऐड कर देंगे दो टेबल स्पून के करीब और इसकी करेंगे मिक्सिंग। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जनाब, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब किया करेंगे, आपकी तरफ से प्यार होता है, मोहब्बत होती है, आपकी तरफ से मेरे नाम होता है। और अगर पहले से कर लिया तो थैंक यू सो मच. तो ये लीजिए शानदार सी हमारी फीलिंग तैयार। अब यहाँ पे एक बात आ जाती है कि आपने samosa की जो पॉकेट होती है वो कैसे बनानी है, ठीक है। आसान तरीका बताऊँगा आपको, उसके लिए लेई बनाएंगे, एक चम्मच पानी में एक चम्मच हम इस तरह से मैदा ऐड कर देंगे। मैदे को जब भी यूज़ करते हैं अच्छे से छान कर यूज़ करते हैं। इसको रखते हैं साइड पे। अब ये देखें, ये samosa पट्टी हमारे पास जो मौजूद होती है, इस तरह से इसको हम फोल्ड करेंगे, कोने को इस तरह लगाएंगे कि यहाँ पे पूरी मुसल्लस जो है वो बन जाए, ट्रायंगल जो है वो बन जाए, ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ी सी लेई लगाएंगे और उसके बाद देखिएगा कितनी आसानी से, एक स्टेप पहले था ट्रायंगल बनाने वाला, दूसरा स्टेप है ये वाला, ये देखिए यहाँ से दबा देते हैं, पूरा आपने इसको किनारे के ऊपर लेके आना, ठीक है, और उंगली से दबा देना, ठीक है। अब ये देखें ट्रायंगल जो है कितनी शानदार सी मुसल्लस बन गई, सिर्फ दो स्टेप्स के अंदर हमने ये बनाई है, ठीक है। तो फिर से आप इसको रिपीट करके देख लें, दो स्टेप ही होते हैं, दो स्टेप में आपकी ये मुकम्मल जो पॉकेट है वो बन जाती है। अब घर का samosa है तो ऑफ कोर्स इसमें हम ढेर सारी फीलिंग ऐड करेंगे, टेंशन ना लें, फीलिंग बहुत कम पैसों में हमारी तैयार हुई है और इससे हमने ढेर सारे समोसे बना लेने हैं, ठीक है। उसके बाद ये देखें लेई लगा के हम ऊपर से भी पॉकेट को क्लोज़ कर लेंगे, ये कोई इतना काम नहीं है। मेन चीज़ वो थी दो स्टेप्स, ठीक है। तो दो स्टेप्स के अंदर आपने इस पॉकेट को बनाना होता है। चलें जी, इसमें कमाल ये होता है कि कोने अगर आप शार्प से बना लेना तो आ, समझ लें कि आप बहुत बड़े कारीगर हैं, लेकिन ये चीज़ें इतनी अहम नहीं होती। आपने फ़र्स्ट टाइम बनाना है या आपको कोई इतनी प्रेजेंटेशन की ज़रूरत नहीं होती। असल चीज़ ये होती है कि आपने इसको ट्राई ज़रूर करना है घर पे, ठीक है। तो ये लीजिए, ये तैयार है। इसको आप यहाँ पे चाहें तो फ्रीज़ कर सकते हैं और जब इस्तेमाल करना है पंद्रह मिनट आपने फ्रीज़र से निकाल लेने के बाद फ्राई कर लेना होता है डायरेक्ट। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब यहाँ पे आ, कोई टेक्निक नहीं है, बस आपने मीडियम फ्लेम के ऊपर इनको फ्राई करना है तब तक जब तक कि ये क्रिस्पी नहीं हो जाते, गोल्डन नहीं हो जाते, ठीक है। लेकिन चूंकि ये पट्टी थोड़ी सी बारीक होती है तो आपने ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा फ्लेम ना हो और ये जल के ब्लैक ना हो जाए, ठीक है। तो हम इसको दोनों साइड से अच्छे से कुक करेंगे, जब गोल्डन सा हो जाए तब चलते हैं फाइनल लुक की तरफ। बिल्कुल भी इंतज़ार नहीं हो रहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें नेमतें और बरकतें जो दूसरे हमारे हमारे खानों में। तो मेरे प्यारे दोस्तों, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, प्यारा सा खूबसूरत सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अब दीजिए ijaz Ansari को इजाज़त। इसके अलावा आलू वाले समोसे की Recipe के लिए, चिकन बिरयानी Recipe के लिए, चिकन पुलाव Recipe के लिए, क्रिस्पी पकौड़ा Recipe के लिए, ramzan special Recipes के लिए, ramadan special Recipes के लिए, iftar Recipes के लिए, सहरी Recipes के लिए हमारे चैनल के सेक्शन जाइए। दुआ में याद रखिएगा। तक अल्लाह हाफिज़।